मैं डॉक्टर नीता का नहींगो, B.A.C. Part 2, Inorganic Chemistry, Transition Element का Part 7 7 में आज अपन मेटिलिक नेचर, Transition Element का कैसा होता है, उसके बारे में स्टेडी करेंगे जिसे कि अपने को पता है कि समस्त संक्रमंट दात्र, कठोर, आगतवने, तन्य, मैलेबल, डक्टाइ, हाई मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, वाली और एलेक्टरिसिटी और हीट कंड़क्ट करने वारे होते हैं ही सारे गुण चूः होते हैं, वो दात्र में पाय जाते हैं उन व्हे नंसब को नानुमेट से अलग करते हैं इस कारण हम कह सकते हैं, कि समस्त संक्रमंट तर दात्र،त्र क्रकाति के होते हैं पर इसमें भी अपन देखते हैं और ये सारे जो धात्वी मेटल्स होते हैं ये क्लोस पैक्ट स्ट्रिक्चर में पाई जाते हैं पर अपन देखते हैं कि मैंगनीज जो है इसमें एक अफ़ाद है इसमें तीन तरह की किस्टल सरचना पाई जाती है BCC यानि काय केंद्री घनिय सरचना, FCCC यानि फलक केंद्री घनिय सरचना, HCP यानि शर्ट कौनिय निभिंट संकुलित सरचना, इसका कारण ये है कि मैंगनीज में D5 electronic configuration पाया जाता है, और इसकी कारण इनकी जो close packed structure है, वो unpaired electron पाँच होनी कारण एक अलग तरह की पाया जाती है, और ये धात्विक चमप, high malability, high melting point, इन सब के कारण जो है, वो इसमें विद्धिमान D electron है, और उसमें एक विशिष्ट प्रकार का बंद पाया जाता है, इसके कारण होता है, इसलिए हम देखते हैं कि यही बार क्या होता है, कि जो धात्विक बंद बनता है, वो किसके कारण बनता है, कि इनके जो dn-paired electron में इनमें आपस में overlapping हो जाती है, और overlapping होने के कारण भी ये एक close packed structure में आ जाते हैं, और close packed structure की enthalpy of atomization भी ज्यादा हो जाता है, और इसी कारण इनका melting point और boiling point भी हाई होता है, तो इक close हम ये कह सकते हैं, कि जित्ते number of unpaired electron बढ़ते जाते हैं, तो metallic nature भी बढ़ता जाता है, पर जब pairing स्टार्ट हो जाते हैं, तो metallic nature कम होता जाता है, तो इस तरह से अपन देखते हैं, कि इस candium से chromium तक metallic property भढ़ती है, और manganese से जिंग तक वापस गढ़ती जाती है, ये अपने इसके metallic nature में पढ़ा, अब आता है next point, melting point and boiling point, इसके लिए मैं सबसे पहले आप लोगों को कहूँँगे, कि आप एक बार table देखें, जो मैंने draw की है, इस table में हम देख रहे हैं, इस candium से जिंग तक के melting point और boiling point दिये हुए हैं, इसमें हम देखते हैं कि manganese के exceptional, मैंने underline किया है, कि exceptionally melting point low है, और जिंग का melting point low है, इसका कारण ही है, कि जैसे जैसे अभी मैं अपने discuss किया था, जैसे कि metallic nature में, कि इस candium से chromium तक unpaid electron बढ़ते जाते हैं, डी कखशक में unpaid electron बढ़ते जाते हैं, और इनका धात्तिक बंद में यूगदान बढ़ता जाता है, और धात्तिक बंद प्रभल हो जाता है, और गलनाक वगांतनाक बढ़ता जाता है, बाद में जो D electron में युगमन स्टार्ट हो जाता है अयुगमित electron की सिंख्या कम हो जाती है और कम हो जाने के कारण इनका बैलिटिक बॉइलिंग पॉइलिंग पॉइलिंग दिक्रीज हो जाता है दूसरा कारण के है कि इनके D5 और D10 विन्यास इस विन्यास के कारण क्या होता है कि metallic bond में इनका contribution कम हो जाता है तात्विक बन बनाने में इनका contribution कम हो जाता है ये कि सिर्चर ले लेते हैं और metallic bond जो बनना होता है उसमें contribution कम हो जाने का manganese जैसा कि अपन साने में देख रहे है 1244 melting point और boiling point है ये कम हो गए exceptionality इनके साथ के elements है इस तरह से हम metallic point और boiling point को भी discuss कर सकते हैं और हम देखते हैं कि zinc, cadmium, mercury इनके melting point, boiling point बहुत ही कम हो जाते हैं क्योंकि एक stable configuration अटेंट कर लेते हैं और mercury इक इसमें exceptional है जो कि liquid हो पाया जाता है तो ये अब कह सकते हैं कि D10 विन्यास के कारण धातिक बंद में D-lektron का युद्गान समाप तो जाता है इसलिए melting point, boiling point के मान काफी कम हो जाते हैं जैसा TV में दिख रहा है कि zinc का 420 और 207 जिंक का melting point और burning point पाई जाते हैं next property अपन next day उसमें पढ़ेंगी thank you मतरे जाते हैं जाते हैं झाल झाल